मतलब बस आप भूत बंगला के काश्ट का नाम सुन दोगों आप कहोगे बहारो फूल बरसाओ हमारा भूत बंगला वापिस आ रहा है अक्षय कुमार के बड़े पर हमें एक बहुती स्पेसल फिल्म का एनॉसमेंट सुनने को मिला जो की था भूत बंगला और लोग excited होए कि यही तो खोज रहे थे मक्षय कुमार के अंदर कहां थे अभी तक बस अक्षय कुमार ने इसका पोस्टा लॉंच किया बिल्ली के कटोर में दूद पीते हुए लोग बिल्कुल पागल हो गए अक्षय कुमार के फैंस कह रहे थे कि इतने साल से हम यही तो डूड रहे थे वह हैरा फेरी वाला अक्षय कुमार वह भूल बुरया वाला अक्षय कुमार अब सामने आ रहा है भूत बंगले से तो वहीं भूत बंगला अभी सही अवेटिड फिल्म के लिस्ट में सामिल हो चुकि यार वो हो भी क्यों नहीं कि हमारे पुराने थिलाड़ी अक्षाय कुमार वापिस आ रहे हैं बिल्कुल विकेट सनी वाले अंदाज में मतलब बस आप भूत बंगला के काश्ट का नाम से लोगों आप कहोगे बहारो फूल बरसाओ हमार भूत बंगला वापिस आ रहा है कॉमेडी से भरा हुआ हेरा फेरी के याद दिलाने बूल बुलया के याद दिलाने साइड करो साइड करो बूल बुलया को साइड करो कार्तिक को दी जा लेकिन अक्षा कुमार अक्षा कुमार रहेंगे क्योंकि वो अब अपना ही एक अलग फिल्मों के कॉमेडियन असरानी जी का असरानी जी भी भूत बंगला में सामिल होने बाले है as a कॉमेडियन मतलब आपका मन तो यहीं पे खुस हो गया होगा अभी सुनो अभी पिच्चर बाकी है हम सब के फेवरेट कॉमेडियन जिनको हमने भूल बलया के पार्ट वन में देखा था याद आया वो चोटी धारी लाल कलर में जी हां राचपाल यादब भी होंगे भूत बंगला में अक्षा कुमार की और अब हम सब के हेरा फेरी के सबसे जाधा एंटर्टेनिंग किरदार बाबू भया यानि परेस रावल भी भूत बंगला में हमें नजर आने वाले हैं मतलब आपको लग रहा है कि हेरा फेरी थ्री बंद्रियों जिसका नाम बदल गया हो बूत बंगला मुझे भी कुछ कध वैसा ही लग रहा है जहांपर दर रहे रहरा दर्शनी फिल्म के दौरा ये बनाय जा है जिन्होने लह ला वी बनाया था मतलब सोचो इस फिल्म में कितना मजा आने वाला है तो क्या आप एकसाईटाइडड हो चुकी हो इसके कास्ट सुनकर अभी कास्ट की हिरोईने और भी कास्ट सामिल होंगे वो सारा अपडेट में आपको दूंगा की टीजर कवाएगा, ट्रिलर कवाएगा, मुवी कवाएगा बस बने रही है फिल मसाला के साथ और सब्सक्राइब कर लिजे बढ़ना मिलेंगे तो कैसे तो जल्दी कर लो सब्सक्राइब यार चलो